नमस्कार बहुत स्वागत है आपका One India हिंदी में आज 21 अक्टूबर है साल के दस्वे महिने का ये 21 दिन इतिहास में अपनी एक खास जगहा रखता है देश और विदेश के इतिहास में 21 अक्टूबर को कई ऐसी घटनाई हुई थी जुसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है तो आईए नज़र डालते हैं आज के इतिहास पर प्रसिद भारतिय तैराक मिहिर सेन ने आज़ी के दिन 1966 में बास फोरस की खाड़ी को पार करके एक किर्थिमान अपने नाम किया था मिहिर सेन भारत के ही नहीं बलकि एशिया के पहले ऐसे तैराक थे जिन्होंने साल 1958 में इंग्लिश चैनल तैर कर पार किया था चीन में कम्यूनिस्ट निताओं ने 21 सितंबर 1949 को पेपुल्स रिपब्लिक ओफ चाइना पार्टी की घोशना की थी जो चीन की सबसे बड़ी राशनिदिक पार्टी है इस पार्टी की घोशना विश यूद के तुरंत बाद चीन में सिविल वार्श शुरू होने और कम्यूनिस्ट नेता माओ जै दौं की जीत के बाद हुई थी बोईंग बी 39 सूपर फोर्ट्रेस ने आज ही के दिन 21 अक्टूबर 1942 में अपनी पहली उडान भरी बोईंग द्वारा निर्मित ये विमान एक आधुनिक चमातकार था और दित्य विश यूद के दौरान किसी भी देश द्वारा नियोजित सबसे बड़ा बम वर्शक था ब्रिटेन के प्रख्यात लेखक और इतिहासकार एच जी वेल्स का जन्म आज़ी के दिन 21 सितंबर 1866 को हुआ था एच जी वेल्स एक महान साइन्स फिक्स्टन कहानियों के लेखक थे एच जी वेल्स जिनका पूरा नाम था हारवर्ट जोर्ज वेल्स फिलहाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिया आप बने रहिए वन इंडिया इंडिके साथ